We are live now.
Hello viewers, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने blinkx चैनल पर। चाहे आप इंटरडे ट्रेडर हो या इन्वेस्टर, हमारे चैनल पर हम आपको मार्केट से जुड़ी हर वो जानकारी देते हैं जो आपको trading डिसीजन लेने में हेल्प करेगी। और इसके लिए हर फ्राइडे हम आपके लिए लेके आते हैं फ्यूचर एंड options trading की Masterclass. आज की फ्यूचर एंड ऑप्शन Masterclass में हम ऑप्शन स्ट्रेटजी के बारे में समझेंगे और हम अपनी स्ट्रेटजी कैसे बना सकते हैं वो भी थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। आज के हमारे session expert Mr Akshay Bhagwat, he is a senior vice president in research team of JM Financials. इनको 18 साल से ज्यादा हो गए हैं इंडियन इक्विटी मार्केट में फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Masterclass Mr Akshay Bhagwat के साथ। और हाँ दोस्तों, आज के session से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और हाँ व्यूअर्स, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। Akshay, over to you.
Uh, नमस्कार, good evening to all the viewers. Uh, so thanks Abhishek for the introduction. Uh, तो uh, all, all of you have a, been a part of uh, our series of our option webinars of JM Financial. और uh, शायद अब तक हमने जो हमारी तरफ से प्रयत्न किया आपको सिखाने के लिए कि ऑप्शंस का मार्केट में किस तरह से एनालिसिस किया जा सकता है, हमने आपको काफी सारे ऑप्शन के टर्मिनोलॉजी से वाकिफ कराया और एक स्टेप अभी हम फर्दर लेंगे जहाँ हम आपको जानकारी देंगे कि options strategies आप कैसे बिल्ड कर सकते हो। तो before I start my presentation मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ। Just give me a minute. Yes, so what is option strategies? तो strategies नाम सुन के थोड़ा सा हम हिचकिचाते हैं क्योंकि ऑप्शंस इतना कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है कि कॉल्स हो गए, पुट्स हो गए। पहले तो सबसे बड़ा मार्केट में दिक्कत होता है कि आप व्यू बनाओ, व्यू बनाने के बाद आप ऑप्शंस में कौन सा स्ट्राइक मेरे लिए सही रहेगा, या मैं डीप ओटीएम का स्ट्राइक लूं, बहुत दूर वाला स्ट्राइक, या मैं एट द मनी लूं, या मैं फ्यूचर्स में करूं। इसके ऊपर strategies बनाने की जब बात आती है तो हम थोड़े से हिचकिचाते हैं। बट मेरी मानिए आप, अगर आप स्ट्रेटेजाइज करेंगे using the options market, that is the way ahead, क्योंकि we are dealing with an instrument called futures and options, which is a high leverage product. So strategize करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है before you step into this particular world. So सबसे पहले वाई strategies पे हम डिस्कशन करेंगे। तो अब देखते हैं, क्रिकेट में हम काफी दिलचस्पी रखते हैं या वॉर में हम काफी दिलचस्पी रखते हैं। जब भी कोई इंपॉर्टेंट एक्टिविटी हो, जैसे क्रिकेट की एग्जांपल ले लेते हैं, मैच के रण जाने एंटर करने, ग्राउंड के एंटर करने के पहले हम अपनी एक रणनीति बनाते हैं। तो in the same way before we enter the market, using the futures and options we should be well equipped about our game plan. हमें clearly whenever we use futures and options हमको जानकारी होनी चाहिए पहले से कि मैं कौन से सिनारियो में एंटर करूंगा, या मैं ट्रेड में गलत पड़ गया तो मेरा हाईएस्ट रिस्क फैक्टर कितना रहेगा, अगर मैं सही जाऊं तो मुझे कहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है। ये सब कुछ सवाल रहते हैं, ये हम काफी अनआंसर्ड रखते हैं हमेशा, क्योंकि जिस तरह से मैं देखता हूँ बहुत सारे जो traders हैं they enter the market इधर on basis of some tip, some advice और जस्ट अ रैंडम इमोशन की मार्केट चल रहा है तो मुझे लगता है ये स्टॉक चल जाना चाहिए और हम उसे ले लेते हैं, और जब भी थोड़ी सी अपनी टाइमिंग चूक जाती है और थोड़ा सा वो स्टॉक अपने खिलाफ हो जाता है तो हम दिक्कत में आ जाते हैं कि अब क्या करें, फ्यूचर्स में तो पोजीशन तो ले ली तो अभी संभाले कैसे। So always have a game plan before entering the market. Know your payoffs. When I say payoffs, we mean the risk reward profile of the trade. कितना मैं रिस्क ले, ले रहा हूँ ये ट्रेड में और कितना मेरा ये, ये ट्रेड में मैं गलत पड़ा तो नुकसान हो सकता है। तो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस एक लेवरेज प्रोडक्ट है, ये हमें सबसे पहले समझना चाहिए। When I speak of leverage, ये वो वाला बिजनेस है जहां पे हम बहुत ही कम मार्जिन का मनी रखते हैं अपने ब्रोकर्स के साथ और बहुत ही बड़े मार्केट में ट्रेड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज आपको रिलायंस खरीदना है बाय वे ऑफ फ्यूचर्स, तो अगर आप रिलायंस का कॉन्ट्रैक्ट साइज देखेंगे करीबन आठ से नौ लाख का कॉन्ट्रैक्ट साइज है। अपने को इन्वेस्टमेंट इसमें पड़ेगा, अगर कैश में ले तो पूरा आठ से नौ लाख, पर फ्यूचर्स में पार्टिसिपेट करेंगे तो सिर्फ मार्जिन मनी रखना है जो करीबन शायद एक से डेढ़ लाख के बीच में पड़े। बट अगर ये फ्यूचर्स है और अगर हम इसमें टाइमिंग में गलत पड़ जाए तो हमें जो प्रॉफिट या नुकसान होता है वो पूरा हमें होता है कॉन्ट्रैक्ट, टोटल कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से। So timing is the key here. तो मेरा हमेशा मानना है कि जब भी आप फ्यूचर्स और ऑप्शंस में कोई ट्रेड ले तो एक स्ट्रेटेजी बनाए। तो स्ट्रेटेजी बनाने के लिए जो अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स है इसके बारे में आज मैं आपको जानकारी दूंगा। तो हालांकि ये बहुत ही लेवरेज पोजीशंस है, तो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट की हमें इसमें बहुत जरूरी है। तो strategies क्या होता है? तो normally when we speak about strategies they are contra bets. अभी कॉन्ट्रा बेट्स वही होता है कि आपने एक तरफ एक ऑप्शन में बाय की पोजीशन बना ली और दूसरे कुछ ऑप्शन अपने एक नेगेटिव व्यू की, के हिसाब से बना ली, तो दोनों कॉम्बिनेशन अपने इसमें जोड़ लिए और इस तरह से कॉम्बिनेशन अपने जोड़ लिए कि आपको एक एडवांस में पता चलता है कि मेरा ये रिस्क प्रोफाइल क्या रहेगा, ये स्ट्रेटेजी में पैसा बनेगा तो कितना बनेगा, रिस्क रहेगा तो कितना रहेगा। इस टेंशन मत लीजिए, बहुत आसान है। इसकी जानकारी मैं पूरी आपके साथ अभी शेयर करने वाला हूं और trust me, this is one of the best ways to trade in the futures and option market. Tension free holding of trades है, because बहुत सारा टाइम फ्यूचर्स में मेरा एक live एग्जांपल मैं दे सकता हूँ। I know of a person recently Fin Nifty में जो मूवमेंट हुई थी, one of the traders I knew, उन्होंने एक कॉल बेचा था फिन निफ्टी का 19,750 का कॉल उन्होंने दस रुपए में बेचा था। उन्हें एक अर्जेंट फोन आ, आ गया, इसलिए उन तीन, टू थर्टी को उनको अटेंड करने जाना पड़ा। दस पंद्रह मिनट जैसे ही वो लौटे वापस, तब तक उन्होंने देखा जो कॉल बेचा है दस का पचास हो गया था। यस फ्रेंड्स, दस का पचास हो गया था। कमाने गए थे दस रुपया, हो गया पचास, अब करे क्या? ये होता है because you do not have a game plan. आपने अपनी स्ट्रैटेजी हेज नहीं करी थी, तो एक स्ट्रैटेजी बनाना बहुत जरूरी है। डायरेक्शनल नेकेड या वेनिला कॉल जो बोलते हैं हम, उसमें हमेशा हाई रिस्क एलिमेंट रहता ही है। तो always strategize your trades is what we advise always from JM Financial. So make an overall and clear view and hold the trade with confidence. बहुत सारा टाइम आप देखते हैं ट्रेड में, आप एक ट्रेड ले लेते हो, एक स्टॉप लॉस रहता है, एक टारगेट रहता है। कितनी बार हम हमारे से ऐसा होता है कि वो सिर्फ हमें लगता है वो अपना स्टॉप छूने को आ रहा है, ट्रेड स्टॉप तो छू लिया, ट्रेड से तो हम कट गए, वापस स्टॉक ऊपर आ जाता है। करे क्या? ये हर ट्रेडर का ये मार्केट में थोड़ा सा एक पेन पॉइंट है। ऐसे पेन बहुत सारे होते हैं तो ट्रेडर का फिर मन उठ जाता है। मैं बोलता हूं अगर व्यू सही है, आपने एक ओवरऑल मार्केट का व्यू बनाया है तो स्ट्रेटेजी बिठाइए। ये वोलेटिलिटी तो होती ही रहेगी, पर अगर व्यू से आप बने रहेंगे तो you know how much you can earn in the best case scenario. और व्यू से स्टिक अप रहना, आगे पीछे वोलेटिलिटी में strategies ही है जो आपको ये वोलेटाइल मार्केट में they will help you tide over this particular phase in the market. So moving on, next is, uh, फिर क्वेश्चन आता है ऑप्शंस में कि why should I select option strategies over vanilla calls? तो what are vanilla calls? When I say vanilla calls, they are either directional trades where you straight away buy call options. It can be buy call options if you have a positive view on the market, or it can be a buy put option if you have a negative view in the market. For vanilla calls, when you buy, these are more helpful for catching the momentum of the market. तो अगर आप श्योर हो कि आज आप कोई कॉल में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जैसे अगर आपको लग रहा है कि यहाँ से रिलायंस में एक बीस से तीस रुपए की जल्दी ही एक उछाल मिलने को मिल सकती है, तो वेनिला कॉल बाय करना सही है। आपने एंटर कर लिया, ट्रेड के लिए एंटर कर लिया, सीधा एक कॉल बाय कर लिया, कौन सा कॉल कौन सा स्ट्राइक ये आपने डिसाइड कर लिया, आपके हिसाब से स्टॉक चल गया तो ऑप्शन भी चलेगा, आपका प्रॉफिट आ गया और ट्रेड खत्म। So this is a good way to go if you are going for a momentum play. But करे क्या जब भी आपका एक बड़ा व्यू है, पूरे महीने के लिए व्यू है, you want to hold on to the trade for a significant momentum, that is where the options as a strategy will help you. So whenever you buy an option, it is always a limited risk and a high reward strategy. ये हम, हमने पहले जो हमारे सेशंस में हमारे कलीग्स ने लिए थे उसमें अपने सीखा। तो it is more of a momentum और अ डेल्टा प्ले। तो जब भी आप ऑप्शंस बाय करें, डायरेक्शनल बाय करें, तो आपका जो टाइम फ्रेम रहता है वो तीन से चार दिन के ऊपर नहीं होना चाहिए, ये मेरा बिलीफ है। It is debatable, but I am only talking from a momentum time frame where आज आपने लिया, तीन से चार दिन में आपका व्यू सही रहा, आपने उसमें आपका व्यू सही गया, आपने पैसा बना लिया, सिंपल एज दैट। जब भी आप ऑप्शंस बेचते हैं ना, when you sell an option your risk is unlimited because you are only playing for that particular premium of which you have sold. But आप गलत पड़ गए इसमें तो भारी पड़ सकता है, losses can be unlimited. So whenever we sell options it is for time value decay. यहाँ पे जो है ऑप्शन सेलिंग में जो टाइम फ्रेम है थोड़ा सा पांच दिन वाला नहीं रहता है, कभी कभी पंद्रह दिन हो सकता है, कभी आप ट्रेड लेते हैं वो बहुत, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है इसमें। So selling options again stop loss आपने नहीं मेंटेन करा या आपने स्ट्रेटेजी नहीं बनाया तो ये बहुत ही आपके ट्रेड के लिए हानिकारक हो सकता है। So vanilla options has its own disadvantages. Buy करके भी थियोरेटिकली अगर जीरो हो गया आपका ऑप्शन तो पूरा जो पैसा आपने लगाया वो जीरो हो गया। तो लिमिटेड रिस्क है पर स्टॉप लॉस रखना वो चीज में जरूरी है। It's a momentum play. Vanilla call अपने जगह पे। अभी आते हैं options strategies में। When you go to option strategies, suitable for holding with a clear view for the entire expiry. एक स्टॉक सोचिए, अगर आप कोई स्टॉक में पूरा व्यू मंथ में तेजी रखते कि चलो भाई मुझे लगता है कि यहाँ आईटी पैक यहाँ से सुधरेगा, जुलाई महीने में इन्फोसिस अभी साइडवेज है, ये यहाँ रिजल्ट के पहले चलना चाहिए, एक व्यू बनाया आपने, क्लियर व्यू है, इसको हम ट्रेड करें कैसे? तो you have a clear view, make a strategy on it. I will guide you through in this presentation how to make that strategy. But here when you make a strategy, आप टेंशन फ्री पूरा महीना वेट कर सकते हैं। Let the strategy run, let the stock run, थोड़ी बहुत वोलेटिलिटी भी हो, you can mitigate it easily. So clear picture is known in advance on the return and risk involved, जो मैंने स्टार्टिंग में पहले स्लाइड में बताया। एंड आप इसमें जरूरत भी नहीं है कि बहुत आप पूरा दिन स्क्रीन के सामने बैठे रहे, क्योंकि आप ऑप्शन बाइंग करें, स्पेशली जब भी ऑप्शन सेलिंग करें तो आपको स्क्रीन के सामने रहना बहुत जरूरी है। हमारे यहाँ इतने सारे we have our friends here who are live today who are who have their own work commitments, family commitments. तो you know you are traveling, so it is not possible for you if it's this is not your whole time profession to be glued in front of your mobile or screen. Option strategy view बनाइए, स्ट्रेटेजी बिठाइए, रिस्क टेंशन फ्री रहिए। You can keep on checking your how the strategy is performing once in two hours, once in a day. गलत भी गए, उल्टा भी पड़ गया, you know how much risk is involved. So that is the reason I say this is more of a tension free work and one of the best things which most working professionals can look forward to.
Now, the third part here in the strategy part is building your own strategies, right? So in today's presentation, we are, I, मैं आपको ज़्यादा bouncers नहीं फेंकूंगा. I know strategies is something, you know, as I mentioned, it is something which is not very comfortable topic for many. अगर आपको options में strong hold है तो definitely it's a very good thing. But I'm, I'm going with the assumption that all of us here are in the learning phase as we step gradually, uh, you know, in our options masterclass. So today we are going to discuss two simple strategies which can be participated in a bullish market and a bearish market. So here I would start with a bullish case scenario, a strategy which we call as a bull call spread. Now, bull call spread, as I have mentioned in this note, consists of buying an option of a lower strike price and at the same time shorting a call of a higher strike price, right? This will be for the same expiration, means for the same expiry and for the same particular stock which we are looking at. तो इसमें लॉजिक बहुत ही सिंपल है। जैसे मैं आपको कोई स्टॉक पॉजिटिव लग रहा है, आपको सिर्फ जानना है या एक एनालिसिस में आपने ढूंढ लिया कि ये stock from X to Y point जाने वाला है, ये आप श्योर हो गए अपने एनालिटिक्स के कि ये जून जुलाई सीरीज में ये stock X to Y point ऊपर जाने वाला है। Now the best way of making a bull call spread is buying a call of at the money strike और एक स्ट्राइक आगे पीछे depending on how your view stands, और जो दूर का कॉल है उसे हम बेचेंगे so that we pack that strategy and we know that how much is the maximum risk and the reward which we can make out of this. I can explain this with a simple example of Tech Mahindra. तो टेक महिंद्रा का अगर मैं सेटअप देखूं, this is more of a live market example I am taking, क्योंकि टेक महिंद्रा ने एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट करा है दो दिन पहले एट 1160। स्टॉक बहुत ही रेंज बाउंड रहा है, अगर आप ये चार्ट्स में देखें, it has given a breakout at 1160 and on basis of technical price readings, there is a very good chance the stock can go till 1225 to 1230 on the upside for the month of July. तो मैंने एक व्यू बना लिया है कि टेक महिंद्रा बुलिश है and I want to capture the move from 1180 where it is trading right now to 1220. So what are the various options or what are the various products available for me to participate in the futures and option segment? एक है सीधा मैं फ्यूचर्स खरीद लूं जिसमें मैं एक टारगेट रख लिया, मैंने स्टॉप लगा लिया, अगर मैं गलत पड़ गया तो it can be very हानिकारक फॉर मी, स्टॉप लॉस लेके जा सकता है, वापस ऊपर आ गया तो आप कोसेंगे यार ये तो स्टॉप हो गया, वापस ऊपर आ गया, and you know it's not worth the trade. दूसरा चीज हो, हो सकता है where you buy a call. Suppose आपने 1200 की कॉल जो 27 रुपए में ट्रेड हो रही है, आपने बाय करा, टारगेट रख लिया, स्टॉप लॉस रख दिया इसमें, तो अगर आप एक्सपायरी के हिसाब से सोचेंगे तो आपका कॉस्टिंग बढ़ गया इसमें 27 रुपए, क्योंकि आप ये प्रीमियम पे कर रहे हो, सत्ताईस रुपए का प्रीमियम खरीद के आप बाय कर रहे हो बारह सौ की कॉल, तो बारह सौ को आप सत्ताईस रुपए जोड़ लीजिए, twelve two two seven is your costing in this trade. तो जुलाई सत्ताईस को बारह हजार सत्ताईस के ऊपर जो भी रहेगा वो आपका प्रॉफिट रहेगा। तो that is your break even point. चलो मोमेंटम पकड़ना है आपको, आपको लगता है तीन चार दिन में टेक महिंद्रा चल जाएगा, डोंट गो फॉर स्ट्रेटेजी, सीधा बोल रहा हूँ बाय कॉल कर लीजिए, एक स्टॉप लगा लीजिए, चल गया तो प्रॉफिट बुक कर लीजिए। Strategy will be helpful if you have a slightly broader view, let's say at fifteen day or one month view, and you have a big target in mind. So I will tell you how to build a bull call spread with Tech Mahindra. So now let's assume twelve hundred का सत्ताईस रुपए में कॉल मिल रहा है, तो आपको मैं एक सामने एक ऑप्शन चेन रख रहा हूं आपके सामने जो है टेक महिंद्रा की जुलाई सीरीज के लिए। आप अपने लेफ्ट साइड पे देखेंगे है कॉल्स और राइट साइड में है पूरा पुट्स। तो पूरा ये रोज आप देख लीजिए, जो ब्लू में आप देखने को मिल रहा है ये लास्ट ट्रेडेड प्राइस है टेक महिंद्रा की, ये कॉल्स की प्राइस है अलग अलग स्ट्राइक पे, और जो राइट साइड पे आप आपके स्क्रीन में देखेंगे पुट्स मेरे राइट पे, तो ये मेरे लिए पुट्स है जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस देखेंगे सब पुट्स के अलग अलग स्ट्राइक के भाव है। तो बारह सौ का कॉल ये, ये कल का कटआउट है, तो बारह सौ का कॉल कल सत्ताईस रुपए में मिल रहा था। तो एक स्ट्रेटेजी हमने देखी बारह सौ मैंने सीधा सीधा बाय कर ली। तो अगर इसको मैं बुल कॉल में कन्वर्ट करूं तो मुझे सिलेक्ट करना है कौन सा स्ट्राइक इसके सामने मैं बेचूं, राइट। तो सपोज मेरा टारगेट बन बैठ रहा है इसमें बारह सौ तीस का, तो मैं बारह सौ तीस का कॉल बेचता हूं सत्रह रुपए चालीस पैसे में। तो दोस्तों सबसे बड़ी एडवांटेज इसमें है कि जो मैं पहले बारह सौ का कॉल में सत्ताईस रुपए में खरीद रहा था, सामने कॉल बारह सौ तीस का बेच के जो कॉस्टिंग है मैं उसका कम कर रहा हूं सीधा सत्रह रुपए से। तो सोच लीजिए आप कॉल बाय करो, ये चीज आपको डिस्काउंट में मिल रही है आज। तो, अ, twelve hundred twenty seven minus seventeen, तो ten rupees is the maximum loss I can incur in this strategy. I hope you agree. I will show you this whole thing with a payoff chart in my next slide. So this is a payoff chart of Tech Mahindra. And if you look at this compact strategy which I have designed, it is called a bull call spread. Now, this payoff chart is from an expiry perspective, that is on twenty-seventh of July. If you see Tech Mahindra on the left-hand side, if you see the graph here, there are various price points here and the profit and loss here. तो अलग-अलग सिनारियोज क्लियरली मेरे सामने हैं कि अगर ये एक्सपायर किधर भी बारह सौ के नीचे हुआ तो मैं लॉस करूंगा मैक्सिमम चार हजार दो सौ पर लॉट, सिंपल एज दैट।
कुछ भी न्यूज आ जाए स्टॉक में, कंपनी में कुछ कल उठ के मार्केट में प्रॉब्लम आ जाए, कुछ टेंशन नहीं है। You know what you are going to take a hit at the worst case scenario, you know in advance. और वर्स्ट केस सिनेरियो को बाजू में रख दीजिए, we are taking this strategy because we are bullish on this stock. तो आपको इसमें पता चलेगा कि आपका जो ब्रेक इवन है वो 1210 है। दोस्तों जब हमने कॉल सीधा सीधा बाय करा था हमारा ब्रेक इवन था 1227 का, राइट। तो इवन 1225 की, की एक्सपायरी अगर आ जाती है टेक महिंद्रा की, सोचो आपने स्टॉक आज बाय करा और वो चला ही नहीं, क्योंकि जो ऑप्शन में है हमारे, हमारे प्रीवियस सेशंस में आपने देखा रहेगा कि टाइम वैल्यू एक ऐसा चीज होता है जो ऑप्शन के प्रीमियम को जैसे भी नियर दी एक्सपायरी वो उसे डेप्रिशिएट करा जाता है, ऑप्शन का प्रीमियम गल जाता है at a faster pace as we near the expiry day. तो आप मान के चले कि 15 जुलाई के बाद नॉर्मली ये डेप्रिसिएशन का पेस जो है ऑप्शन का प्रीमियम का फास्ट होना चालू हो जाता है। तो आपका अगर स्टॉक परफॉर्म नहीं करा फास्ट सिर्फ कॉल बाइंग के बाद, तो यू कैन बी अश्योर्ड कि ये स्टॉक भले बाद में चल जाए, कुछ आपको उसका बेनिफिट मिलने नहीं वाला है। तो पिक्चर दिस की टेक महिंद्रा एक रेंज में रह गया 20 जुलाई तक और लास्ट 10 दिन में एक सात दिन एक्सपायरी के पहले चल पड़ा और 1225 पे एक्सपायर होता है। फिर भी आप ये स्ट्रेटेजी में वेनिला कॉल लेके इसमें पैसा बनेगा नहीं। आपने अगर स्ट्रेटेजी आज बिठाया है तो 1210 पे आपको 1800 रुपए का प्रॉफिट होगा, तो फ्रेंड्स 1205 के करीब आपका ये ब्रेक इवन इसका हो सकता है। ऊपर की तरफ ऑल्दो your profit is fixed, तो टेक महिंद्रा यहाँ से भाग भी जाता है तो मैक्सिमम 1250 जाए, 1280 जाए, 1300 जाए, you are going to make 7800 in this trade. So when you are taking this trade, you are clear your risk reward is two is to one. अगर आप सही पड़ गए इसमें तो आप, आपका रिवॉर्ड अराउंड 7800 है। If you lose, you are going to lose 4200। आपका जो लक्ष्मण रेखा है या ब्रेक इवन जो हम कहेंगे इसको, वो है 1205 की। आपको 1220 के ऊपर क्लोज हो तो मैक्सिमम प्रॉफिट आप गेन कर सकते हैं स्ट्रेटेजी में। 1210 5 के आजू बाजू ब्रेक इवन रहेगा, नो प्रॉफिट नो लॉस वाला सिनारियो होगा। 1210 के ऊपर प्रॉफिट बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो if you have such a strategy, why not use it? Now, the another question also many people ask is, how do I select which strike is apt for me? Why only 1230 strike is the call I sell? Now here, you know, it is a bit tricky which strikes to use. Now, which strikes to use completely depends on your analytics in Tech Mahindra. तो अभी मेरा टारगेट एरिया जो है मुझे लग रहा है 1230 होगा। That is why I am comfortable with this risk profile of selling 1280 का, 1230 का call. So the whole logic is 1230 का कॉल बेच रहे हैं, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये जो स्टॉक प्राइस है 1230 तक भी क्लोज हो जाता है, जो प्रीमियम हम बेचे हैं इसमें जो करीबन 17 रुपए पे था, पूरा हमें वो खाने को मिलेगा 17 रुपए।
सामने स्टॉक चलने का हमें बेनिफिट भी मिलेगा जो हमने कॉल खरीद के किया है। तो net net this is the result, you get a positive payoff in this strategy, right? So which strikes to select again is a burning question in my presentation. It all depends on what view you have. Honestly, this is a moderately bullish strategy. If you have a runaway move strategy, आप लगता है आपको कि टेक महिंद्रा 1300 जाने वाला है, तो स्ट्रेटेजी की कोई जरूरत नहीं है। You can straight away go for buying in cash, or maybe you can buy in futures. But see, all these 1300 का टारगेट एक महीने में आना is not a child's play, and it, it unless and until you are so strong about your analytics, then only you can go for such a trade. But why not build a strategy where you know how much you are going to lose in case you know you do not get it right? Is it not good that you are traveling? You know, even if it is volatile, जैसे आज दो दिन ब्रेकआउट के बाद अभी तक टेक महिंद्रा चल नहीं पा रहा है, दो दिन से थोड़ा सा ठंडा पड़ा है। तो अगर मैंने कॉल बाय करा होता 1200 का, तो 27 वाला मेरे हिसाब से आज उसका प्रीमियम शायद बाईस तेईस रुपए चल रहा है, four five rupees lot, four five rupees down, six hundred का लॉट, 3000 का लॉस रहता आज एम टू एम का। थोड़ा सा पेन रहता है वो लॉस का हमेशा। तो स्ट्रेटेजी बना देंगे तो वो डर नहीं रहेगा, you can face the market with comfort. So choose the strike depending on the view you have. When you buy a call, it can be 1200, and in, as I showed in the example, you can even go for buying a call of 1180 at the money, 1160, which is in the money. It all depends on how your comfort is. So you select the strike of buying at the money, slightly one strike out of the money or one strike in the money, and the call you will sell on the upside should be good enough so that it gives you a good risk reward payoff. तो ये payoff का जो चार्ट है वो आप पहले देख लीजिए whenever you set a strategy. कहाँ मिलेगा ये payoff का chart? You can get it on a lot of websites. It is all free of cost. And, and today, you know, it is a tech savvy world, algorithms, AI driven world. So getting all these payoff charts is not a difficult task. In fact, I can just uh, share my screen. I'll do it in the next, uh, uh, present, uh, next case scenario, which I will discuss with you. And I will show you a simple Excel sheet, which I have designed for myself, where, uh, you know, you can just play around with various strikes और आपको रिस्क प्रोफाइल का आपको एक आइडिया आ जाए कि कहाँ पे मेरे को मैक्सिमम लॉस होगा, कहाँ पे प्रॉफिट बनेगा, and that will just clear all your doubts for you. But this strategy which I present before you is called a bull call strategy. Now I move on to the next presentation part, which is a bear put strategy. Now, bear put is exactly the opposite of a bull call strategy. And what is a bear put is when I have a moderately bearish view on the index or the stock, I devise a bear put strategy. Again, strike selection depends on the view. And the best part I will tell you here is अभी मार्जिन का क्या हिसाब है इसमें? तो अगर आप फ्यूचर में सीधा सीधा लेंगे तो आपको जो उसका जो मार्जिन भरना पड़ेगा, ये बुल कॉल या bear put strategy straight away reduces your margin to almost 60% of your total margin which you would have paid in futures. Futures ले तो एक डेढ़ लाख का मार्जिन होगा। फॉर एग्जाम्पल टेक महिंद्रा में अगर एग्जाम्पल दूं मैं, सीधा उसका 60% माइनस कर ले, वो स्ट्रेटेजी में होगा। सीधा कॉल बाय करें आप तो जो भी आप प्रीमियम ले रहे हैं multiplied by the lot size, that is the maximum margin you pay. So strategies also is available at 50% benefit over a futures. That is also one of the best advantages you can have in trading. तो मैं तो बोलता हूँ for all the retail and HNI participants, if you have a clear market, go for these strategies. You know, it's these are tension-free things to do in life, and have a clear view and stay with your view till you benefit out of it. Now, moving on to the bear put strategy, this is one I have made for you in the Nifty at the current market. This was made by me yesterday. Now, Nifty काफी ओवर स्ट्रेच थी, हमें लग रहा है कहाँ है ना कहाँ, हर एक आदमी को लग रहा है कि अब भी तो सेलिंग आएगी, अब भी तो आएगी। ये दो तीन दिन से चल रहा था, पर कहाँ पे मुझे ये टाइम करने, मुझे क्लैरिटी नहीं थी इसमें। तो strategy is the best way. अगर सिर्फ पुट लेके बैठ जाऊं, दो दिन पहले मैं पुट लेके बैठता उन्नीस दो सौ की, तो दो दिन जो चल गया मार्केट उन्नीस पांच सौ तक, वो पुट का प्रीमियम सीधा घट के थर्टी फोर्टी परसेंट डाउन मिलता मुझे, तो वो वापस एक स्ट्रेस वाला सिचुएशन हो जाता कि लेते लेते उल्टा पड़ गए। तो स्ट्रेटेजी बिठाते तो सब चीज कंट्रोल में रहता, मुझे पता रहता कि this is my maximum loss, this is my maximum profit. तो अगर आप निफ्टी का ये ऑप्शन चेन देखें, this was for the thirteen July weekly expiry, वापस कॉल्स का ब्लू में है, पुट्स का ब्लू में है। You can see the premium. This is an option chain which you call. This is live on the NSE, which you can get it on any website and even on the NSE website, which is refreshed every 2-3 seconds delay. If you look at the chain of options in uh, the Nifty, ये हुआ इसका बेयर स्प्रेड का पे ऑफ। तो आप देखेंगे मैंने स्प्रेड बनाया था 13 जुलाई का, आपको बाय करना था उन्नीस पांच सौ का at the money strike of put, 115 में मिल रहा था कल, सामने बेचते आप नाइनटीन थ्री हंड्रेड की पुट 43 में, और ये ट्रेड में आपको करीबन मार्जिन लगता था 25 से तीस हजार का, इससे ज्यादा नहीं। और what would be my return from expiry, that is 13 July perspective, if my expiry stands below 19,300, 19,300, right? I make maximum profit of 6,400. And if it expires anywhere above 19,500, I make 3,600 loss on this. What am I doing? I am buying a put of at the money 19,500 और दो स्ट्राइक दूर का पुट बेच रहा हूं। So the whole logic is, सीधा पुट खरीद लिया मैंने, मंदी का व्यू हो गया एक, जैसे स्टॉक गिरेगा वो पुट का प्रीमियम अप्रिशिएट होगा।
उन्नीस तीस तीन सौ का पुट बेचना मीन्स एक बुलिश या कॉन्ट्रा व्यू हो गया, but I don't think Nifty will go below 19,250 और 300। तो जो 43 रुपीज का प्रीमियम है वो भी मुझे खाने का है सामने, तो उसके चक्कर में वो बेच के मैं थोड़ा मेरा जो प्रॉफिट्स है मॉडरेट या मैं I am putting a cap on my profits because I don't think the market is headed for a one way sell off for the coming week. तो दोनों साइड का बेनिफिट मुझे ये स्ट्रेटेजी में मिल, uh, मिल रहा है। तो if, if you look at the payoff structure, almost two is to one risk reward payoff है, and this is more of a tension free strategy. I know what I'm going to make. I know what is my risk here, and I would suggest all our traders do these strategies in the market and have a tension free trading journey. Now, as I, I mentioned, I will just share my, uh, screen with you. I will just take you through the Excel sheet which I told you. So if you look at this Excel sheet, so what we did was we bought a 19,500 put yesterday and we paid a premium. I, uh, if we paid a premium, let's say, I think it was around 215, and I sold a 19,300 put and I paid a premium of 43 rupees against it. And this is my payoff table, 19,000, and this is 100. So roughly, uh, you know, I think this was थोड़ा कम था ये, 50 premium होगा ये. Yeah, एक approximate में डाल रहा हूँ मैं. If I want, you can just, we can just go back and just share this. So if you look at this, uh, this was yesterday's, this was the presentation which we speak of. So here the premiums which I showed you in the slide, 19,300. This was for Tech Mahindra, this was for Nifty. So 19,300 का जो पुट था 226, 19,500 का था वो 98 का था, 115 का था, 115 का था. So the question is why 19,500? I could have selected 19,400 at 70. What would happen? So if, if I went for 19,400 at 70 rupees, so the only difference would matter is 19,400 at 70 rupees. ये करता तो this would be the payoff for you. I hope you can see it now. The risk reward is completely changing here. So 1300 is the maximum risk I will have in this trade and 3600 is the maximum reward. But the difference इधर जो हो रहा है कि मुझे जो एक्सपायरी चाहिए 13 तारीख तक वो 19,300 के नीचे होनी चाहिए। सो, थोड़ा सा वहां पे डिफरेंस है क्योंकि 19,500 जब भी मैंने करा था तो शायद 115 का प्रीमियम था, तो इसमें प्रॉफिट ज्यादा था हमारा और रिस्क भी थोड़ा ज्यादा था। So the question is, you have to decide various different permutations and combinations, which strike is good for me to buy, which strike is good for me to sell. ऐसा भी कोई स्ट्राइक दूर का मत बेच, बेच दीजिए जो एकदम कम प्रीमियम हो। Study the payoff structure, build almost a 1.5 to 1 risk and go ahead with it, right? So, uh, this is the best way to strategize. Always go for buying calls either at the money or one strike OTM or one strike in the money. Uh, uh, this is my recommendation. Baki, you are free to choose which is good for you. But when you sell OTM puts, do not sell very deep OTM strikes. Go for selling strikes which give you a good risk reward in terms of the view you have. The simple way is, आप एक टारगेट बनाइए, कहाँ तक आप देख रहे हैं इसको, एट द मनी का पुट लीजिए, वो जो टारगेट आपको दिख रहा है इसमें वहां का आप सामने जो तेजी है तो कॉल बेचिए, पुट, अ, मंदी है तो इसका पुट बेच के इसको कैप लगा दीजिए। तो this is, uh, a bullish strategy which I, uh, bearish strategy which I shared. We shared two simple strategies today. One is bullish, one is bearish. And, uh, with that I conclude, because मुझे ज्यादा भी आपको कॉम्प्लेक्स नहीं करना है। As we move into our second next master class, uh, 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 webinars, we will make things more simpler for you. We will discuss slightly complex strategies, but this is the best way to target a bullish market or a bearish market. And I wish you all the best for your tra-, trading journey with this experience. Thank you.
Thank you Akshay. आज का session आपका बहुत ही जबरदस्त था। मुझे लगता है कि आज के session के बाद हमारे व्यूअर्स को बहुत हेल्प मिला होगा कि किस तरीके का स्ट्रैटेजी वो बिल्डअप कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं अपना रिस्क मिनिमाइज करने के लिए, कैपिटल मल्टीप्लाई करने के लिए। तो अक्षय, हमारे पास कुछ क्वेश्चंस भी आए हैं व्यूअर्स के। I will take it, uh, one by one. So पहले तो मैं एक ये चीज पूछना चाहता हूँ कि इतने दिनों से मार्केट का ट्रेंड बहुत पॉजिटिव चल रहा था, लेकिन आज मार्केट ने एकदम नेगेटिव क्लोजिंग दी है। इस तरीके का जब मार्केट होता है जहां पर कई बार कुछ समझ में नहीं आता या एकदम से नेगेटिव ट्रेंड हो जाता है, तो कौन सी स्ट्रेटेजी आप रिकमेंड करेंगे जिसमें रिस्क मिनिमाइज हो सके?
तो जो प्रेजेंटेशन में जो अभिषेक जी हमने डिस्कस करा है अभी, स्ट्रेटेजाइज करना सबसे बेस्ट वे है, क्योंकि मार्केट कहाँ पे टॉप होगा ये एक क्वेश्चन मार्क सबके दिमाग में रहता है। अभी जैसे उन्नीस दो सौ तीन सौ क्रॉस करा, मार्केट में सबके जुबान पे यही चीज था, ये तो टॉप हो गई, ये तो टॉप हो गई, आज या कल गिरना है, बहुत ओवर स्ट्रेस्ड है। पर रुकेगी कहाँ पे, ये सवाल एक बहुत ही बर्निंग क्वेश्चन था। और उन्नीस पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ तक खींच गई, which is much more, you know, ये रबर बैंड जैसी चीज हो गई कि आप खींचते जा रहे हो, खींचते जा रहे हो, खींच रहे हैं, पर कहीं ना कहीं तो एक दिन स्नैप होना है, सबको पता है।
तो वो एक जो पिवोट पॉइंट है जहाँ पे वो स्नैप होगा वो मिलना बहुत ही मुश्किल रहता है, पर मार्केट में वो चीज के लिए हमें हमेशा तैयार रहने का होता है। तो उसके लिए अगर जैसे मैंने एक simple example bear put strategy का दिया, तो अगर आपने उन्नीस चार सौ या पांच सौ में जब भी निफ्टी थी तभी आप ये स्ट्रेटेजी बिठा के रख देते, तो अगर मार्केट थोड़ा आपका आपके खिलाफ भी चल गया होता तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होती उसमें। आपने पुट खरीद लिया होता और गलत पड़ गए तो तुरंत उसका प्रीमियम आधा हो जाता। स्ट्रेटेजी बना के रखा तो आपको पता है चलो गलत भी पड़ गए तो सामने मेरा ये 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 रिस्क है, ये मेरा रिवॉर्ड पे, पे ऑफ है। और आज जैसे ही गिरा तो आपका व्यू सही रहा। तो मैं हमेशा कहता हूँ आपका एक व्यू सही रहना बहुत जरूरी है। बहुत सारी चीजें हो सकती है पर व्यू कभी सही रहे वो टाइमिंग मिलना बहुत एक, एक बहुत ही मुश्किल, एक नाजुक सा एक घड़ी है। तो हमेशा उसके लिए स्ट्रेटेजी है जो आपको बफर दे देता है, क्योंकि हर चीज स्टॉप लॉस से नहीं चलता मार्केट में। स्टॉप लॉस वो चीज है जो आप बहुत सारे सारा टाइम आपको लेके ही जाएगा, आपका स्टॉप लॉस बाद में आप सही हो जाएगा। और व्यू बनाया है तो स्ट्रेटेजी बनाई है and benefit of the view you have,
Okay, so Talha Mansoori हमारे बहुत रेगुलर व्यूअर हैं, उनका ये क्वेश्चन है, what is the difference between a covered call strategy and a protective put strategy, and, and how do they provide downside protection for an investor?
right. तो ये जो दो स्ट्रेटेजी है आज तो हमने डिस्कस करा नहीं है अपने webinar में, पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कवर्ड कॉल जो होता है वो होता है जब भी आपने आपका एक फ्यूचर का बाय पोजीशन है और उसके सामने आप कॉल बेचते हैं, राइट, तो उसको कवर्ड कॉल कहा जाता है। तो आप समझ जाइए कॉल बेच के आपने उसको हेज तो कर दिया है, पर वो आपको हेज तभी होगा जितना आपने प्रीमियम बेचा है वहां तक ही आपको प्रोटेक्शन मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल आज अगर अपने निफ्टी में आप बुलिश हो और अपने उन्नीस पांच सौ पे बाय करा है निफ्टी, और अपने कवर्ड कॉल स्ट्रेटेजी करने के लिए उन्नीस पांच सौ का एट द मनी स्ट्राइक का कॉल फॉर एग्जाम्पल सौ रुपए में बेच दिया, निफ्टी गिर गया, आपको ये कॉल सिर्फ सौ रुपए तक प्रोटेक्शन दे सकता है। उसके आगे अगर ये स्टॉक निफ्टी अगर स्लाइड हो जाती है तो वो कॉल आपको उसके आगे प्रोटेक्ट करेगा नहीं। तो कवर्ड कॉल आपको तभी बेनिफिट देता है जब आपका व्यू मॉडरेटली या माइनर बेरिश हो, या आपको लगता है कि शायद स्टॉक थोड़ा उधर एक रेंज में ही रहे या थोड़ा सा नीचे आए, तो it can give you benefit of both buying in futures and selling in selling a call because of the time value decay in call. अभी कवर्ड पुट की जो बात की है वो आप यहाँ फ्यूचर बाय करा, उसके सामने आपको कॉल बेचने के जगह पे आपको सामने पुट खरीदना है। तो जब भी आप पुट खरीदते तो आपका जो बेसिक इंस्ट्रूमेंट है buying a put means unlimited profit limited loss. तो पुट बाइंग मींस आपका loss is limited only to the premium you pay and when you you buy a put. अगर यही केस में एग्जांपल जो मैंने आपको निफ्टी की बताई, फ्यूचर बाय करा नाइनटीन फाइव हंड्रेड की पुट बाय करी, उन्नीस तीन सौ अगर निफ्टी आ गई, दो सौ पॉइंट का आपको निफ्टी में आपको हिट लगा सामने फ्यूचर बाय पे, पर वो जो पुट आपने खरीदा है वो दो सौ जो फॉल हुआ है पुट में वो भी अप्रिशिएट होके डबल हो जाएगा जो आपने खरीदा है, सौ वाली दो सौ हो जाएगी अगर आपने सौ में खरीदा है। कॉल बेचते तो सिर्फ आपको सौ तक उसको प्रोटेक्शन मिलता, पुट बेच के will be better off. So covered put will help you when you have an outright bearish view और आपको लगता है कि आप ये पोर्टफोलियो के सामने करना ठीक है या या कोई रिजल्ट सीजन के सामने करना ठीक है, या कोई आपको लगता है कोई ऐसा इवेंट हो सकता है जहाँ पे आपका जो बाइंग का पोजीशन है वो that can be in high danger, तो आपको ये कवर्ड पुट स्ट्रेटेजी करने आप कर सकते हैं। Specially this strategy is more beneficial if you do it at the beginning part of the expiry.
आपने जैसे कि बताया टाइमिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो कोई भी ऑप्शन स्ट्रैटेजी बनाने में बुलिश या बेरिश कैसी भी स्ट्रैटेजी अगर हम बनाते हैं तो और उसमें कुछ आप डिटेल दे सकते हैं कि किस कौन सा स्ट्राइक प्राइस या कौन सा टाइम या एक्सपायरी के नजदीक लें या बहुत पहले लेना बेटर रहेगा?
तो टाइमिंग अगर ऑप्शंस में करना हो तो हमेशा ऑप्शंस में आप अगर देखेंगे जब भी नया सीरीज चालू होता है फ्यूचर्स में तो पहले जो दस दिन रहते हैं वहाँ प्रीमियम्स बहुत तगड़े मिलेंगे आपको, बहुत ही जूसी प्रीमियम्स जो हमें कहते हैं, हम कहते हैं उसे प्रीमियम्स हाई रहते हैं, राइट। तो प्रीमियम्स हाई रहते हैं तो it's a very good situation for an option seller, क्योंकि जैसे आप एक्सपायरी के नजदीक जाएँगे, लास्ट सेवन डेज हो या लास्ट एट डेज हो, तभी प्रीमियम्स पूरा गल जाते हैं, कुछ बचता नहीं है उसमें। और that is the time when you get option cheap, but that is the time where the highest risk lies in selling options. तो जब भी कोई स्ट्रेटेजी आप बिठाएँगे तो मेरा हमेशा मानना है कि स्ट्रेटेजी आप बिठाए पहले दस दिन के टाइम में, जब भी प्रीमियम ज्यादा हो, जब भी कोई सेलिंग वाली स्ट्रेटेजी हो जहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट आप ऑप्शन सेलिंग की रखे, उसका बेस्ट टाइम होता है initial part of the series की। जब भी let's say from first to tenth, that would be a good time to devise strategies which has a selling component of options involved in it. जैसे एक्सपायरी के नजदीक जाएँगे थोड़ा अवॉइड कर लेना सेलिंग स्ट्रेटेजीज, बिकॉज गलत पड़ गए तो वहाँ पे बहुत ही हानिकारक हो सकता है आपके ट्रेड के लिए।
ओके, और ये हमारे व्यूअर कपिल जी हैं, इन्होंने पूछा है कि in bull and put spread we have to wait for expiry या फिर हम अर्ली प्रॉफिट बुकिंग करके भी निकल सकते हैं?
Sir Kapil sir, profit booking ऐसी चीज है ना, it is an individual person discretion. जब भी आप एक कोई भी स्ट्रेटेजी डिवाइस करते हैं तो आपको एक पता रहता है कि मैं मैक्सिमम प्रॉफिट ये स्ट्रेटेजी में कितना बनाऊँगा या मैक्सिमम लॉस कितना होगा। चलो आप मान लो कि आपने स्ट्रेटेजी आज बिठाया है, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट आठ हजार का हो और आप डे टू या day three of your strategy में आप फोर थाउजेंड रुपीज बना लेते हो उसमें। आई थिंक आपने पूरा स्ट्रेटेजी महीने के लिए अगर बिठाया है और फिफ्टी परसेंट आपका प्रॉफिट बन रहा है तीन दिनों में, it is always wise to wise to book your profits.
Right? So I would always suggest कि टाइमिंग ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। If the money which you are making is good enough, मैं हमेशा कहूँगा पर whenever you book profit at least see to it कि आप जितना रिस्क ले रहे हो, सपोज आप फोर थाउजेंड का रिस्क लेते हैं ट्रेड में, at least see to it that when you make early profits try to book that much profits which of the risk you take. So four thousand का रिस्क अगर आपने ये ट्रेड में लिया होता और चार हजार आपका जल्दी ही एक हफ्ते के अंदर बन रहा है तो आप इसको बुक कर लीजिए। You are free to do that always. It's not necessary you have to hold it till the expiry. It's your discretion, you can, but I would always suggest that जल्दी पैसा बन रहा है off your target, always it's best to take your profit and move on to another trade.
Okay, और, अ, अक्षय जी, ये ऑप्शन चेन्स को हम लोग और बेटर तरीके से कैसे यूज कर सकते हैं हमारे, अ, strategies बिल्डिंग में?
तो ऑप्शन चेन में it's a very complex subject because option chain in itself एक पूरा प्रेजेंट है, एक अपना पूरा Masterclass ही लग जाएगा उसमें सीखने के लिए। बट मैं उतना ही कहूँगा, एक बेसिक फैक्टर हम जो हर एनालिस्ट देखते हैं ऑप्शन चेन में वो होता है कि ओपन इंटरेस्ट, जो हमारे प्रीवियस सेशन में कवर किया गया है। Always check where the highest open interest placement is in calls and puts, because options में क्या रहता है कि जो, जो स्मार्ट मनी है, जो एच एन आई है, they always prefer selling options क्योंकि वहाँ प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस बहुत ज्यादा रहती है। तो जो, जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट की हम जो बात कर रहे हैं, हम दैट इज एन अजम्पशन की wherever the highest open interest you see in options, that is the strike which is been sold into. So for Nifty आज अगर आप वीकली की मैं बात करूं जो तेरह जुलाई को एक्सपायर हो रही है, आज उन्नीस हजार के पुट में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, उन्नीस पाँच सौ के कॉल में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब है कि उन्नीस हजार पुट बिका है, उन्नीस पाँच सौ का कॉल बिका है, और जो बेचने वाला है उनको लगता है कि उन्नीस का सपोर्ट है मार्केट में, उन्नीस पाँच सौ का रेजिस्टेंस है। तो as an option trader you have to be very aware, if you are in between कुछ में कुछ सिग्नल नहीं बनता है, but whenever it hits the resistance और सपोर्ट, क्लासिक एग्जांपल होगा सर, दो दिन पहले, कल की बात करूं एक्सपायरी में उन्नीस पाँच सौ हमने हिट करी थी, एक्सपायरी वीकली एक्सपायरी डे में उन्नीस पाँच सौ पचास तक करा हमने, कल फ्यूचर में स्पॉट में कुछ चार सौ सत्तर तक किया, पाँच सौ का रेजिस्टेंस था कॉल राइटर्स का, और कॉल राइटिंग वहाँ पे कुछ अनवाइंडिंग हुआ नहीं, वो रेजिस्टेंस बार था। और आज, आज सुबह देखिए गैप डाउन हुआ मार्केट, वापस कवर कर लिया और वापस डे में सेलिंग रही। तो क्लियरली जब भी रेजिस्टेंस हिट करता है अपने को संभल जाना है, वहाँ पे सपोर्ट हिट करता है तो हमको बाय इंडिकेशंस के लिए ढूंढना है। तो this is how you read a basic options chain, buy at support, sell at resistance.
Okay, और मैं एक आखिरी क्वेश्चन के साथ आज का सेशन खत्म करूँगा। हमारे blinkx के बहुत सारे traders ऐसे हैं जिन्होंने अभी trading करना स्टार्ट किया है, हमारी ऐप के साथ जुड़े हैं, जेएम फाइनेंशियल्स के साथ जुड़े हैं। आप उनके लिए कोई टिप देना चाहेंगे, क्योंकि वो कितने कैपिटल के साथ स्टार्ट करें, कितना मैक्सिमम रिस्क लेके चलें और वो कितना प्रॉफिट बना सकते हैं? कोई एक टिप और एडवाइस अगर आप देना चाहें।
तो आ, सारे जो हमारे व्यूअर्स है blinkx के, मैं हमेशा एक आ, मेरी राय रहेगी कि आप रिटेल में हमेशा क्या होता है कि हमें वेनिला ऑप्शंस में पार्टिसिपेट करने की बहुत चाह रहती है, क्योंकि जो है उसमें मार्जिन्स बहुत कम लगते हैं, डायरेक्शनल ट्रेड्स रहते हैं, तो उसमें कोई हिचकिचाहट नहीं है, अपने सीधा कॉल खरीदा तेजी है तो टारगेट रख लिया, स्टॉप लॉस रख लिया। पर स्टॉप लॉस ऐसी चीज होती है कि लॉस किसी को पसंद नहीं है, लॉस हुआ तो हम रुक जाते हैं उसमें, हम नई पोजीशन को कवर करते, और प्रॉफिट हुआ तो जल्दी बुक करके निकल जाते। पर ये जो trading स्ट्रेटेजी, इसमें आप नेट नेट देखेंगे कभी एक रिवॉर्डिंग एक्सपीरियंस आपको बहुत कम लोगों को मिलता है over a period of time. So मैं हमेशा कहूँगा स्ट्रेटेजी थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, अगर आप बीस हजार लगा रहे हो तो और एक दस हजार भरिए, स्ट्रेटेजी बिठा दीजिए, आपका जो जर्नी रहेगा ऑप्शंस में जो आपने आज एंटर करा है, it will be more rewarding for you, क्योंकि आप व्यू लेके काम करेंगे। ऐसा नहीं कि कोई टिप मिल गया, कोई अपने एक किधर से आपको टीवी पे दिख गया, कुछ एनालिटिक्स दिख गया, आप रश ऑफ ब्लड जो होता है कभी कभी हम बाय कर लेते हैं, तो उसको अलावा उसको आप बाजू में रख के whenever you trade options, हमेशा मैं कहूंगा devise a simple strategy and bull strategy और अ बेयर स्ट्रेटेजी, जो आज हमने डिस्कस करा, bull call bear put, that is the best way to begin. All I say is pay off में अपना रिस्क रिवॉर्ड एक बार आप जान लीजिए कि क्या होगा, क्योंकि ऑप्शन एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है। इट इज नॉट इजी कि आपने कॉल बाय करा और उसमें पैसा इमीडिएटली बन गया। आप कॉल बाय करके स्टॉक भी चल सकता है, पर आप कॉल ऑप्शन में भले स्टॉक चले उसमें भी आप लॉस कर सकते हो, क्योंकि उसमें बहुत सारे जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, टाइम वैल्यू होता है, एक चीज जो स्टॉक चले नहीं तो वो आपको प्रीमियम खा जाता है। तो these things are very complex to understand and this only comes with experience. तो एक्सपीरियंस आने के लिए मार्केट को हमको ट्रेनिंग फीस भरनी पड़ती है unfortunately to learn this in a hard way. तो instead of paying it directly and having a painful experience, I would suggest go for strategies, easy to understand and you know how much you are going to make, how much you are going to lose, और कुछ एक्सपेंसिव भी नहीं पड़ता है ये strategy. So I would suggest for blinkx viewers, please try more of strategies. Market ऐसे स्तर पे अभी कि एक जो बुल रन था वो अभी यहाँ से जो स्मूथ राइड था मार्केट में, वो मुझे लगता है जुलाई सीरीज के लिए थोड़ा सा भी एक रफ पैच पे चलेगा कुछ दिनों में। पैसा बनाना थोड़ा मुश्किल होगा, उसमें strategies काम करेंगी।
Okay. Thank you. Thank you very much, Akshay, for taking out time for today's session and sharing some very important insights in today's masterclass for our viewers. And viewers, thank you for joining us today. I hope आपको हमारा आज का session पसंद आया होगा। व्यूअर्स, मार्केट से जुड़ी हर अपडेट जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। व्यूअर्स, हमारा ये फ्राइडे का session अब सिर्फ यूट्यूब पे ही नहीं, ये हम live जाते हैं फेसबुक पे भी और ट्विटर पे भी। आप वहां भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमको देख सकते हैं, हमारे मार्केट अपडेट्स आप जान सकते हैं। Thank you very much Akshay, thank you everyone.
Thank you all, thank you, नमस्कार।